तो दोस्तों आज हम बात करेंगे विदिप्ता चक्रवर्ति की मुजिकल जर्णी के बारे में तो साल 2004 में सोडापूर कॉलकाता में विदिप्ता चक्रवर्ति का जन्म हुआ बचपन से ही उन्हें भरपूर मुजिक सपोर्ट मिला है इस तरह वे सबसे पहले नजर आई 2017 के एंटीवी के टीवी रियल्टी शो मुजिक की पार्ट शाला में जिसके अंदर टीवी होश्ट थे राहुल वेद्या जिसके अंदर निहा ककर टोनी ककर सुनुक कर और भी बहु सारी कंटेशन उनके साथ थे इस शो में बिदिपता को बहुत रिकोगनाइस किया गया लेकिन इसके बाद भी उन्हें वह पैचान नहीं मिल पार थी उसके बाद वह उसी साल साल 2017 के अंदर ही जी टीवी के सारे गामापा लिटिल चैंप्स की अंदर और शेन देते हुए न अंदर उन्हें काफी रिगोगनाइस किया गया यहां पर वे टॉप 30 के अंदर शामिल हुई लेकिन सारे गामापा 2017 इतना बड़ा हिट हुआ कि जब उसके टॉप 7 बचे रह गहते तो फिर से एक औरशन हुआ और टॉप 5 चैंप्स को चुना गया और शेन की अंदर विदिपता ने कोई भी कसर नहीं चोड़ी और आखिरकार बाजी मार ली और इस तरह से इन्हें इस कॉमपेटिशन में फिर से एंटी मिल गई दरबादरी अच्छा प्रफोर्मेंस कर दी गए लेकिन आखिरकार टॉप 8 में आकर वे यहां पर भी एल्मिनेट हो गई इसके बाद विदिपता कई टीवी शोर्स के अंदर दिखाए दी 2018 में एंटीवी के लव मी इंडिया शोव पर भी उन्हें देखा गया इसके बाद विदिपता सीधा 2020 के सारे गामापा जी बंगला में दिखाए दी और वहां पर उनकी गाईगी को बहुत पसंद किया गया शायद ही कान रहा कि वे इस शो में सेकेंड रने रफ रही हुआ है कि दिल है चोटा सा चोटी से आशां तुम पास आए तुम ने जानी क्या सपनी दिखाए कहता है दिल सता मुष्किल मालू नहीं है का मंजिल जानो मेरे जान मैं तेरे पुर्माद गुझाना धुडती हूँ गुदी बनाऊ धुडती हूँ हडे कैछों तेरर स्व वह तेरे झाए लॉए एक खोर्मा खोकी smile घ्सधी संझ रहा मेरे नुम अरू मरू तू हुदो मेरे पीician हम अज़ाने मेरे पी ऑँपाए युण बनाटेटी कि तोक्ती तोक्ती हूज उस्टी की गाई नहीं नहीं प्रशpra भिण खे इस शो में तोर पर जगा बनाने के बाद वेफ्री से 2021 में जी टीवी सारी गामापा हिंदी में दिखाए दी अब विदिप्ता को बहुत लोग जाने लगे थे वह बहुत साही रियल्टी शोस में नजर आ चुकी थी लेकिन इस शो के अंदर भी टॉप 30 के अंदर ही जगा बन पाई टॉप 15 में वे अल्मिनेट होगी टॉप 15 के अंदर भी जगा नहीं बना पाई 2021 में इस शो के अलावा वे दीदी नंबर वन और दादागरी सीजन 9 के अंदर भी अपनी खुप्सूरत देते वे दिखाए दी इसके बाद फाइनली विदिपता ने 2022 में इंडियान आडल सीजन 13 का और्शन दिया और इस बार ना केवल विदिपता की सिंग को बलकि उनकी खुपसूरती को भी काफी पसंद किया गया और टॉप 15 में इस बार शामिल हो गई बिदिपता इतनी सुन्दर दिखती है कि उनकी खुपसूरती से खुश होकर सुभाज गय ने उन्हें हिरोन बनने का ओफर दे दिया जिन्होंने जैकी श्राफ और महिमा चोदरी जैसे बड़े बड़े इस्टार को बनाया है और मेरे अंदर से कुछ ऐसे आवाजें आती हैं कभी गलत भी होती हैं कभी सही भी होती है लेकिन जाधा तर्म सही होती है क्या आप हेरोन बनना पसंद करें जी और ऐसा किसी रियल्टी शोर्स की हिस्ट्री में पहली बार हो रहा है क्योंकि मुजिक एल्बम्स तो बहुत लोगों को मिलते रहते हैं लेकिन ऐसा पहली बार हुआ है कि किसी सिंगर को उसकी खुपसूरती के आधार पर एक खिरोन बनने का ओफर मिला हो फिलहाल बिदिप उनके जर्नी बहुत लंबी होने वाली है तो बिदिपता के आप लोगों की क्या रहा है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जुरू बताइएगा और आप किसी और भी मेंनक्त में जानना चाहते हैं तो उसके बारे में कमेंट कीजिएगा उसके बारे में जल्दी वीडियो आ जाएगा तो दोस्तों फ्राल आज करू में इतना ही मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक लिए निवात खंबागणी जय हिंद